जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, कृष्ण जन्माष्टमी से लेकर के राधाष्टमी तक अगर इस बीच में आपको यह संकेत दिखाई देते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं, तो समझ लेना कि आपकी पुत्र की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। जिस कामना से आप भगवान की पूजा कर रहे हैं वह इच्छा आपकी अवश्य पूरी होगी। अगर यह दो संकेत आपको अभी से नजर आते हैं तो राधाष्टमी तक। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाया जाता है, बड़े धूमधाम से मनाया जाता है और भगवान ने इस दिन पूर्ण कलाओं से यानी सोलह कलाओं से अवतार लिया था। कहते हैं कि भगवान कृष्ण के बाल रूप की पूजा करने से हमारे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं, सारे संकट दूर हो जाते हैं। तो जन्माष्टमी आने से पहले या जन्माष्टमी वाले दिन या राधाष्टमी तक अगर आपको भगवान कृष्ण के दर्शन होते हैं बाल रूप में, बड़े वाले रूप में नहीं, छोटे रूप में, अगर आपको लड्डू गोपाल जी के बार बार दर्शन हो रहे हैं तो समझ लेना कि आपके घर में भी लड्डू गोपाल जी आने वाले हैं, यानी आपको पुत्र की प्राप्ति होने वाली है। लड्डू गोपाल जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो चुका है अगर आपको ऐसे स्वप्न दिखाई देते हैं तो। और स्वप्न किस समय? सुबह के समय ब्रह्म मुहूर्त में अगर आपको ये स्वप्न दिखाई देते हैं, आपकी मनोकामना पूरी होगी। दूसरा है राधा रानी जी के दर्शन। भगवान कृष्ण और राधा रानी जी के बाल रूप के दर्शन होते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। अगर आपको इन दिनों में गौ माता के दर्शन होते हैं, रेगुलर गौ माता के दर्शन होते हैं, या लगातार रेल में गौ माता आपके दरवाजे पर आती है तो बहुत ही शुभ है, शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान कृष्ण के सामने रखा हुआ मक्खन मिश्री और साथ ही रखा हुआ दीपक, अगर भगवान कृष्ण के सामने दीपक जलता हुआ आपको दिखाई देता है और उनके सामने पंचामृत रखा है और आप भगवान को भोग लगा रहे हैं, प्रसाद उठा करके आप खा रहे हैं, आपको ऐसा अनुभव हुआ है मैं रियल में खा रहा हूँ, तो समझ लेना कि भगवान आपकी पूजा से प्रसन्न है और आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। पुत्र प्राप्ति का आपको आशीर्वाद प्राप्त हो चुका है। बांसुरी और मोर पंख के दर्शन, अगर रेगुलर आपको बांसुरी, भगवान की बांसुरी दिखाई दे रही है या मोर पंख आपको दिखाई दे रही है तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। अगर आपको खीरा दिखाई देता है, खीरा फल, फल सब्जियों में खीरा, पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद होता है, या केले का फल दिखाई देता है भगवान के सामने उठा रखा हुआ आप उठा के खा रहे हैं, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी।